नवस्कार मैं हूँ अन्यू सिंग और आप देख रहे हैं जीयस नियूजा ये देखते हैं बिहार की बड़ी खब्रें बिहार में कोडोना का महाविश्पोर्ट 171116 मरीज मिले राजी में आकड़ा पहुचा 17421 बिहार में कोडोना के मामले प्रतेक दिन लगातार बढ़ते जार हैं प्रतेक दिन सैक्रों की तादात में मरीजों की शंख्या सामने आ रही है आज बिहार में कोडोना का महा विश्पोर देखा जाड़ा है स्वास्ति विवाग की तरब से जाड़ी किये गए ताजे आकड़ों के अनुशार सबसे जादा केस 171116 पॉजेटीब मामलों की पुष्टी स्वास्ति विवाग ने की है इसमें संक्रमितों के मिलने के बाद राज़ी में संक्रमन का कुल आकड़ा बढ़कर 17421 हो गया है बिहार में कोडोना की भयावा इस्तिती एम्स के बाहर फुटफार्ट पर लेटा रहा कोडोना मरीज देजश्वी ने ट्वीट कर सरकार पर उठाए सवाद नेता बिपक्ष तेजश्वी यादब ने सोंबार को ट्वीटर पर एक वीडियो पोश्ट कर राज़ी सरकार की स्वास्तिय विवस्ता पर शवाल खड़ी किये हैं तेजश्वी ने लिखा है कि बिहार में कोडोना के हालत बहुत भयावा है आने वाले दिनों में स्थिती बेकाबू होने वाली है सरकार जाज नहीं कर रही और कर रही तो आक्रेट छिपाड ही तेजश्वी ने जो वीडियो पोश्ट किया है उसमें पटना एम्स के बाहर एक कोडोना मरीज लेटा है और पडिजन उसे भरती करने के लिए गुहार लगार है बिधान सवा चुनाव के लिए पपू यादव ने दिया नाड़ा 15-15 बेकार अब जनता सरकार बिधान सवा चुनाव के पहले जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष और पुर्व सांसत पपू यादव ने नया नाड़ा दिया है पपू यादव ने बिधार में 15-15 साल की शरकार को बेकार बताते हुए अब जनता सरकार की बात कही है और अगा बात पहुँचे पपू यादव ने आज जन अधिकार पार्टी के काड़ी करताओं के साथ बैठक की आज से बिहार जहारखंड के बीच ट्रैनों का पड़िचालन बंद बिहार से जहारखंड आने वाली ट्रैने आज से नहीं आएंगी राज्जी में कोरोना के बड़ते संक्रमन को देखते हुए रेल मंत्राले ने सीम हेमंत शोडेन के आगरह पर इस बाबत आदेश जाड़ी किया है अगले आदेश तक बिहार से जहारखंड आने वाली ट्रैनों का पड़िचालन बंद रहेगा पुषपंप्रिया की सीम नितीश को चिठी खुद को बिहार में मुख्यमंत्री पत का उमीदवार घोशित कर चुकी पुषपंप्रिया चौधरी ने सीम नितीश कुमार को चिठी लिखी है चिठी में उन्होंने स्वरगिय सुसान सिंग राजपूत को सरधान जली देने के लिए पटना के तारा मंदल को उनके नाम से करने का आगरह किया है पुर्णिया में फोटो सूट के दोरान नहर में डूबे तीन दोस्त, पुर्णिया जिले में फोटो सूट के दोरान तीन दोस्त नहर में समा गया घटना सदर थाना छेतर के दमका चौक स्थित गुलाब बाग नहर की है जानकाडी के अनुशार नहर में डूबे तीन दोस्तों में से एक की मौत हो गई है वहीं अस्थानिय तैराकों की मदद से नहर में डूबे दो अन्य यूपकों को नहर से धून निकाला गया बिहार बिधानसवा चुनाव में मुख्यमंदरी नितीज कुमार की पहली वर्चुल रैली को सफल बनानी में जुटी जेडियू बिहार बिधानसवा चुनाव तथा दल के राष्ट्रे अध्यक्ष नितीज कुमार की, 7 अगस्त को होने वाली पहली वर्चुल रैली के मध्य नजर बिहार के सत्तधारी दल जद्यू की, बिधानसवा वार वर्चुल काड़ी करता सम्मेलन 18 जुलाई से आरंब होगा 31 जुलाई तक चलने वाले इस सम्मेलन को पार्टी के प्रमुख नीता संबोधित करेंगे, इसके लिए पार्टी अपने चार प्रमुख नीताओं के ने तृत्तों में चार टी में गठित की है खबर में आगे बढ़े, उससे पहले आज का फास्ट जीयस रिप्लाई का सवाल आ रहा है, तो तयार हो जाएए कमेंट बॉक्स में अपना जवाब देने के लिए, तो सवाल ये रहा आपके मुबाईल स्क्रीन पर कारगिल युद्ध कौन सी इश्वी में हुआ था, आपके ऑप्शन है, ऑप्शन A, 1998, ऑप्शन B, 2019, ऑप्शन C, 1999, और ऑप्शन D, 1998 उम्मीद है, आप लोग सभी अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिखती होंगे अपने नाम और मोबाईल नमर के साथ, अगर आपको लगता है कि आपका जवाब सही है, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकॉन दबाए, ता ट्रांसफर पर रोक लगाने की मांग, कोडोना काल में पुलीस अधिकारियों के तवादले पर बिहार पुलीस एसोशियेशन ने एतराज जताया है, बिहार पुलीस एसोशियेशन के प्रदेश अध्यक्ष मिर्तुनजे कुमार सिंग ने मुख्याले आई जी को पत्र जाना वही करेगा देखभाल, सुप्रिम कोड ने केरल के एधिहासिक स्री पदनाव श्वामी मंदिर के प्रशासन में 53 कोड साही पडिवार के अधिकार को बरकरार रखा, स्री पदनाव श्वामी मंदिर के मामले के प्रवंधन वाली प्रशासनिक शिमिती की अध्यक्षत त्रिवेंद्रम के जिला न्याय अधिश करेंगे कोड ने केरल उच्छ न्याय आले के 31 जन्वड़ी 2011 के उस आदेश को रद्ध कर दिया जिसमें राजी सरकार से स्री पदनाव श्वामी मंदिर का नियंत्रन लेने के लिए न्यास गठित किया गया था माना जाता है कि यह भा सावन की दूसरी सोंबारी आस्तुखत संयोग देने वाली है आस सावन क्रिश्ण अश्टमी शोंप्रदोश ब्रत भी है सावन महिने के सभी सोंबार भगवान सिपकी पूजा के लिए विशेश माने जाते हैं इस दिन भक्त घर पर या मंदिरों में जाकर जलाविशेख कर करते हैं लेकिन इस वार कोडोना महामारी के कारण श्रधालों को शिप मंदिर में प्रवेश कर जलाविशेख करने के अनुमती नहीं दी गई है घर पर बैठे श्रधालू बाबा का वर्चुल दर्शन कर सकते हैं खगडिया में बाड के पानी में डूब कर भाई और बहन की हुई दर्धनाग मौत हो गई बाड के पानी में अस्नान करने के दोडान दिखौन गौं में यह घटना हुई काफी मसकत के बाद ग्रामिनों ने दोनों का शब बडामत किया मिर्टोकों में अंकिता कुमारी जिसकी उम्र बाड़ बर्च और रुस्तम कुमार जिसका उम्र च्छ बर्च है बुढकों के MD कोडोना संक्रमित दफ्तर शील अन्यकरम जाडियों के होगी जाच बिहार में बुढकों में भी कोडोना बंप फूटा है वहां के MD रमन कुमार सहित कुछ कर्मी कोडोना संक्रमित पाए गया है रमनकुमार बुटकों के साथ साथ आवाश बोर्ट के भी MD है फिलाल बुटकों के यहां के राजापुल स्थित दफ्तर को बंद कर दिया गया है बीजेपी प्रदेश काड़ियाले से कोडोना टेस्ट सैंपल कलेक्ट संक्रमन की आसंका प्रदेश बीजेपी काड़ियाले में संक्रमन का खत्रा बढ़ता जा रहा है बीजेपी के प्रवक्ता अर्विंद सिंग के कोडोना पॉजेटि पाई जाने के बाद काड़ियाले में हर कंप की इस्थिती है लिहाजा आज स्वास्ति विवाग की टीम ने BJP काड़ियाले पहुंच कर कई लोगों का टेस्ट सेंपल कलेक्ट किया है स्वास्ति विवाग की टीम प्रदेश BJP आफिस पहुंची है और वहाँ सेंपल लिया गया है आज से रैपीट एंटीजन टेस्टिंग शुरू पटना जिले में सूमबार से रैपीट एंटीजन किट के माध्यम से कोडोना वाइरस की जाज सुरू हो रही है इशी के मध्यनजर रविवार देशाम पटना के कुछ अस्पतालों में यह किट पहुंच चुका है वहीं पटना में अब महामारी की तीन प्रकार से जाज करने की सुभिधा उपलब्द हो गई है क्या IAS IPS अप्षणों के दवाब में नितीज कुमार ने निस्क्रिय किया स्पेसल विजिलैंस यूनिट बिहार के सीम नितीज कुमार ने 15 अगस 2007 को पटना के गांधी मैदान में श्वातंतरता दिवस के मौके पर भष्टाचार के खिलाफ एक जोड़दार भासन दिया था तब ऐसा लगड़ा था मानू बिहार से करॉप्षन के नाम और निशान मिट जाएंगे लेकिन अब ऐसा होता नहीं दिख रहा है ट्रिपल आईटी भागलपूर ने खोजा सौप्ट्वेर डिजिटल एक्सरे सौप्ट्वेर में एक सकेंड में ही पता चल जाएगा कि मरीज कोडोना पॉजेटिव है या नहीं खर्च होंगे मात्र एक सो रुपए भागलपूर ट्रिपल आईटी के कोडोना जाच के डिजिटल एक्सरे सौप्ट्वेर तयार किये गये हैं इसके बाद एक सो रुपए खर्च करके एक सकेंड में कोडोना की जाच हो सकेगी इंडियन कॉंसलिंग ओफ मेडिकल रिसर्च एक दो दिन में अपनी स्विक्रिती देशकता है MHRD ने भी शौप्ट्वेर की सराना की है और निर्देशक अडविंद चौबे तथा उनकी टीम को बढ़ाई दी है चलिए अब वक्त हो चुका है कल के प्रसंद का सही जवाब जानने का कल के प्रसंद का सही जवाब है ऑप्शन B 28 जुलाई 1914 जिन्होंने भी सही जवाब दिये उनको बहुत बहुत बढ़ाई उनमें से जो सबसे पहले 20 ने जवाब दिये उनके नाम कुछ इस तरह से हैं अगर यूट्यूब की बात की जाए तो जिन्होंने सबसे पहले जवाब दिये उनके नाम है शत्यम शिवम उसके बाद है शिवम यादव चंद्र भूशन भुपेंद्र कुमार गुपता संजीब कुमार राजीब सर्मा एमडी तन्वीर शिव क्रांती और परशुराम कुमार इसके अलावे कर फेश्बूक की बात की जाए तो जिन्होंने सबसे पहले जवाब दिये हैं उनके नाम है सत्यम यादव उसके बाद है शिवम यादव प्रतिवा जहापर शुराम कुमार आनंद कृष्णा प्रभात रंजन एमडी अंजार अमलेश कुमार पुस्पेश परासर बिट्टु कुमार और मनीस यादव बहुत-बहुत धन्यवाद सबको